दोस्तो रात भर भींगा काजू, किश्मिश और बदाम खाने के फायदे जानकर आप भी चोग जाओगे क्योंकि रात भर भींगा काजू, किश्मिश और बदाम आपके सरीर में एक नई जान डाल देगा जिससे आपके सरीर में एक ऐसा जबरजस्ट पावर सकती पैदा होगा जिसके बारे में आप भी नहीं सोचे होंगे दोस्तों अगर आपका सरीर दुबला पतला है और आप जहां भी जाते हैं जिधर भी जाते हैं या अपने दोस्तों मित्रों के पास बैठते हैं और आप अपने फेमली में बढ़ते हैं और आपको सभी लोग देखकर मजाक उड़ाते हैं जिससे आपको बहुत ही सरमिंदगी मौसूस होती है तो जान लिजी आज का यह हूम रिमेडी जबर्ज़ तरीके से आपको काम आने वाला है क्योंकि यह हूम रिमेडी खुद को अपने आप पर मैं अजमा कर देखा हूँ क्योंकि मेरा भी सरीर पहले बहुत ही दुबला पतला था तो चलिए दोस्तों आगे जानते हैं वीडियो में लेकिन आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर दीजिये और बगल में दिख रहे घंटी को दबा दीजिये क्योंकि मैं जो भी हल्थ से जुड़ी वीडियो अपलोड करूँ उसका नुट्पिकेशन डारेक्ट आपके पास पहुंचे दोस्तों आप जो यह देख रहे हैं काजू, किस्मिस और बदाम इसे क्या करना है आपको रात में सोते समय मात्र इतनी सी छोटी कटोरी में पानी रख कर इसमें इन तीनों चीजों जैसे काजू, किशमिस, और बदाम को इस पानी भरी कटोरी में डाल कर रात बर छोड़ देना है सुबह उठकर आप देखेंगे कि यह काजू, किशमिस और बदाम फुल कर नर्म सा हो गया होगा तो इसे सुबह ब्रस करके डेली इन तीनों चीजों को खाना है और यह जो पानी है इस पानी को तीनों चीजों के खाने के बाद इस पानी को भी पी लेना है यह उपाय मात्र लगतार आप 21 दिनों तक करते हैं तो देखेंगे कि आपका सरीर पहले की अपक्छा काफी बदला बदला सा नजर आएगा और आपके सरीर में एक नई उर्जा भी आ जाएगी तो दोस्तो आज की यह जनकारी आपको कैसी लगी लाइक कमेंट करके जरूर बताईए और अच्छा लगे तो इस वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों में सेर कीजिए ताकि उन्हें भी इस जनकारी का लाग मिल सके